Hello everyone, this is the video for class 8, chapter number 8, part 2. पिछला पार्ट ऑलरेडी अपलोडेड है जो कि आपको क्लास 8 की बायो की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। पिछले पार्ट में हम health and hygiene के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। हेल्थ क्या होती है, डिजीज़ेस क्या होती हैं, कम्युनिकेबल इन्फेक्शियस डिजीज़ेस, और ये चार्ट जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये पूरा हम लास्ट पार्ट में, पार्ट फर्स्ट में हेल्थ हाइजीन के डिस्कस कर चुके हैं। आज के आ, आज के इस पार्ट में हम डिस्कस करेंगे वेक्टर क्या होते हैं। अगर आपको याद हो तो हमने यहाँ पे वेक्टर बॉर्न डिजीज़ेस के बारे में बोला था और मैंने ये बताया था कि जो मॉस्किटोज़, फ्लाइज, इनके वजह से जो बीमारियाँ होती हैं इनको हम वेक्टर बॉर्न डिजीज़ेस कहते हैं। तो पहले हम समझेंगे कि वेक्टर क्या है। तो vector is an animal that transmit pathogens from one host to another. मतलब ये इंसेक्ट हैं, एनिमल्स हैं जो पैथोजेंस, पैथोजेंस क्या होते हैं, बैक्टीरिया, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ये सभी क्या हैं, प्रोटोजोन्स, वायरसेस, ये पैथोजेंस होते हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं। तो ये इंसेक्ट क्या करते हैं, इन पैथोजन को एक होस्ट से, मतलब एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक के पहुंचाते हैं, या फिर आप कह सकते हो कि होस्ट से अनदर में लेके जाते हैं। तो ऐसे एनिमल को हम कहते हैं vectors. For example, female Anopheles mosquito act as a vector for transmitting the malarial parasite from one person to another. अब देखो, मानो किसी एक पर्सन को मलेरिया हुआ, अब जब मलेरिया हुआ तो उसकी बॉडी में क्या हुआ, मले-, मलेरिया का जो पैरासाइट है वो डेवलप हो गया। अब अगर उसको फीमेल एनाफिलिस मॉस्किटो बाइट करती है, फिर वही मॉस्किटो जाके किसी और पर्सन को काटती है, तो इससे क्या होगा कि मलेरिया जो है वो फैलेगा, क्योंकि फीमेल एनाफिलिस मॉस्किटो क्या है, मॉस्किटो क्या है, ये वेक्टर है इस डिजीज़ का। Vector play active role in spreading diseases, इसीलिए जो वेक्टर्स होते हैं वो एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं बीमारियों को फैलाने में। जैसे कि कुछ वेक्टर्स के एग्जाम्पल दिए हुए हैं और उनकी बीमारियां दी हुई हैं, जैसे मलेरिया एनाफिलिस मॉस्किटो से, ऐसे ही dengue, yellow fever Aedes mosquito के वजह से होता है, टाइफस बेड बग के वजह से, प्लेग रैट फ्ली के वजह से, ये सब अलग अलग इंसेक्ट के नेम है। स्लीपिंग सिकनेस टेस tsetse fly, scabies mite के वजह से, कॉलरा, टाइफाइड ये होता है मक्खी के वजह से जो कि हाउस फ्लाई है। यहाँ पे कुछ डायग्राम्स बने हुए भी हैं, ये एडीज़ मॉस्किटो है, रैट फ्ली है एंड हाउस फ्लाई है। इसके अलावा और भी जो यहाँ पे नेम्स लिखे हैं आप गूगल करके उनकी पिक्चर्स देख सकते हैं।
सम कम्युनिकेबल डिजीज़ेस, अब कुछ ऐसी बीमारियां जो कम्युनिकेबल होती हैं। कम्युनिकेबल का मतलब क्या है? जो आसानी से फैलती हैं एक दूसरे के, चाहे डायरेक्ट कांटेक्ट में आने से या उसके आर्टिकल के कांटेक्ट में आने से, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। Some communicable diseases and their causative agent का मतलब क्या है? कॉजेटिव एजेंट का मतलब है जो कारण है, जिस वजह से वो बीमारियां हो रही हैं। तो वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, इन्हीं के वजह से ये बीमारियां होती हैं। मोड ऑफ ट्रांसमिशन, प्रिवेंशन, ये सारी चीज़ें हम नीचे चार्ट में डिस्कस करेंगे। चलिए, सबसे पहला आ जाता है इन्फ्लुएंज़ा। इन्फ्लुएंज़ा क्या है? आपकी नाक और जो ये थ्रोट होता है इसमें इन्फेक्शन हो जाता है। होता किस वजह से है? वायरस के वजह से होता है। अ ग्रुप ऑफ माइक्सो वायरस, एक वायरस का जो ग्रुप है उसके वजह से इन्फ्लुएंजा होता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन मतलब कैसे ये फैलेगा, तो ड्रॉपलेट्स इन्फेक्शन, मतलब जब किसी पर्सन को इन्फ्लुएंजा है, उसने छींका तो उसकी छींकों से जो बूंदें ड्रॉपलेट्स निकलेंगी वो अगर दूसरे पर्सन के कांटेक्ट में आती हैं तो उसको ये बीमारी हो जाएगी। थ्रू कफिंग, स्नीजिंग, स्पिटिंग, मतलब जब वो थूकेगा, खांसी लेगा या छींकेगा, इन सारी चीज़ों से। स्प्रेड इन क्राउडेड प्लेसेस, और अगर कोई इन्फेक्टेड पर्सन है इन्फ्लुएंजा का, वो भीड़ भाड़ में रहता है तो उससे क्या होगा, वो बीमारी आसानी से फैलेगी। सिम्टम्स क्या है, इसमें क्या क्या होता है? हाई फीवर, बहुत ज़्यादा तेज़ बुखार आ जाएगा, चिल मतलब ठंड लगेगी, सीवियर हेडेक, सर में बहुत तेज़ दर्द होना, pain in limbs and neck मतलब हाथ पैरों में दर्द और गर्दन में दर्द, छींके आना और खांसी आना, ये सभी किसके सिम्टम्स हैं? इन्फ्लुएंजा के सिम्टम्स हैं। इससे बचा कैसे जा सकता है, प्रिवेंशन क्या है? जो व्यक्ति बीमार हो, अफेक्टेड हो, उससे आपको दूर रहना है, कांटेक्ट में नहीं आना है। Rest to get well soon, ठीक है। और अगर आपको ये इन्फेक्शन हो जाता है तो आपको आराम करनी है ताकि आप जल्द से ठीक हो सको। No medicine for viral infection, ये जो वायरल इन्फेक्शन होते हैं इसके लिए कोई ख़ास स्पेसिफिक मेडिसिन नहीं होती हैं। And you have to be vaccinated, और आपको अपना वैक्सीनेशन करवाना है, ठीक है। फिर आ जाते हैं दूसरी कम्युनिकेबल डिजीज़ जो कि मीजल्स है। आपको इसका वैक्सीनेशन भी होता है। लास्ट टू ईयर पहले स्कूल्स वगैरह में भी कैंप्स लगे थे जहाँ पे रुबेला वायरस के अगेंस्ट वैक्सीनेशन हुआ था, तो मे बी आपका भी वैक्सीनेशन हुआ होगा। तो ये एक हाईली इन्फेक्शियस डिजीज़ है, मतलब बहुत तेज़ी से फैलती है। किसके वजह से होता है? एक वायरस है रूबेला वायरस, तो रूबेला वायरस के वजह से ही ये मीजल्स होता है, ठीक है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है? ड्रॉपलेट्स इन्फेक्शन, छींकना खांसने से जो मुंह से बूंदें निकलती हैं, ड्रॉपलेट्स निकलती हैं, उसके वजह से ये डिजीज़ फैलती है। Most common in winter, winter winter में क्या होता है कि ये काफ़ी ज़्यादा कॉमन है फैलना इसका।
उसके बाद आता है patient is infectious four days before the appearance of rashes. तो मतलब इसमें क्या होता है कि रैशेस, दाने पड़ जाते हैं, तो उस दाने आने से चार दिन पहले ही पर्सन में ये बीमारी आ जाती है और वो इन्फेक्शियस हो जाता है, मतलब वो दूसरे व्यक्तियों में वो बीमारी फैला सकता है। सिम्टम्स क्या है? ठंड लगना, गला खराश होना, सूखी खांसी आना, high fever up to 106 Fahrenheit, ठीक है, फीवर आपका काफ़ी तेज़ आपको बुखार होगा 106 degree. Pink rashes on body on the third day after the onset of fever, मतलब आपको जब बुखार आया, बुखार आने के तीसरे दिन आपकी बॉडी पे red red pink pink rashes आने लगते हैं। Rashes appear first behind ear on face and then spread, मतलब सबसे पहले कान के पीछे आते हैं, फिर चेहरे पे आते हैं, फिर पूरी बॉडी पे आ जाते हैं। Rashes fade away within a week, और एक हफ्ते के बाद ये रैशेस चले जाते हैं। कैसे बचना है? इन्फेक्टेड पर्सन से दूर रहना है, उसके आर्टिकल्स नहीं यूज़ करना है। And vaccination give love life long immunity, और जो इसका एक बार का वैक्सीनेशन होता है वो आपको ज़िंदगी भर के लिए इस वायरस से बचाता है। इसीलिए सारे बच्चों को वैक्सीनेशन जब होता है तो उनको इसका भी वैक्सीन लगाया जाता है। नेक्स्ट हम आते हैं डेंगू पे। डेंगी, अभी इसको प्रोनाउंसिएशन डेंगी है, जिसको ब्रेक बोन फीवर कहते हैं, ठीक है। मतलब इसमें जो बुखार होता है वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ होता है, ऐसा इतना तकलीफ़ दे जैसे आपकी हड्डियाँ टूट रही हों, इसीलिए इसको ब्रेक बोन फीवर कहते हैं। स्ट्रेन ऑफ बार्बो वायरस, ये किसके वजह से होता है? बार्बो वायरस के जो स्ट्रेन होते हैं उसके वजह से होता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है? फीमेल मॉस्किटो एडीज, जो मॉस्किटो है एडीज एगिप्टी, उसके वजह से ये वायरस फैलता है। Mosquito become infectious by sucking a blood of a patient. अब मच्छर, जैसे एक मानो किसी को डेंगू था, उसको किसी मच्छर ने काटा, ये वाली फीमेल मॉस्किटो ने, उसमें आ गया, फिर उसने किसी और को काटा, तो इस तरह से डेंगू फैलता है। और अभी इस वक्त का जो ये समय चलता है, मतलब सितंबर, अक्टूबर, नवंबर का, तो आप जनरली न्यूज़ में भी देखते होंगे कि डेंगू के जो केसेस हैं वो बढ़ रहे होते हैं। तो इस वक्त इनका जो ब्रीडिंग पीरियड होता है, ये यहाँ पे जो केसेस होते हैं वो बढ़ते हैं। Mosquito become infectious eleven days after taking the blood meal, मतलब वो सक करने के बाद किसी पर्सन को ग्यारह दिन तक के इन्फेक्शियस रहता है। सिम्टम्स क्या है? बुखार आना, muscles joint pain which make person immobile, मतलब इतना शदीद दर्द होता है मसल्स में और जॉइंट्स में कि पर्सन चल नहीं पाता है। Red colour rashes appear on the body, आपकी बॉडी पे लाल लाल धब्बे पड़ जाएंगे चार से छः दिन में। First on the hand then on the faces, हाथों से शुरू होके and on rest of the body except the face, चेहरे पे नहीं आते, सॉरी।
हाथ पे आएंगे, फिर बाकी सारी बॉडी में। तो ये मो-, अ, डेंगू के, अ, सिम्टम्स हैं। कैसे बचा सक-, जा, जा सकता है? मॉस्किटो को ब्रीड होने से बचाएं। बरसात के बाद जैसे पानी जमा रहता है तो उसमें मच्छर ज़्यादा पनपते हैं, ये सारी चीज़ों का ध्यान दें। Destroy the breeding sites of mosquitoes, जहाँ पे भी मच्छर पनप रहे हैं उसको, उन प्लेसेस को डिस्ट्रॉय किया जाए। Use of larvis-, larvicidal and, and insecticidal spray to make surrounding mosquito free. ठीक है, ये जो, अ, इंसेक्टिसाइड्स हैं इनको यूज़ करें ताकि आसपास में मॉस्किटोज पैदा ना हो। नो एंटीवायरल ड्रग, ठीक है, और इसमें कोई ऐसी एंटीवायरल ड्रग की आवश्यकता नहीं है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टाइप को डिस्कस करते हैं जो कि है चिकनगुनिया। चिकनगुनिया आपका होता है चिकनगुनिया वायरस के वजह से, जिसको अल्फ़ा वायरस भी बोलते हैं। मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है? सेम मॉस्किटो एडीज़ जिसके वजह से डेंगू होता है। एंड उसके अलावा एक और इसकी स्पीशीज़ है Aedes albopictus which also transmit the dengue virus. तो ये डेंगू वायरस में भी सेम होता है। Mosquito bite during day and in lower limbs only. दिन के वक्त जो मच्छर काटते हैं, सेम चीज़ डेंगू फीवर के लिए भी है। और आपकी बॉडी के मतलब पैर वाले हिस्से में, निचले हिस्से में, क्योंकि ये मॉस्किटो जो होता है ये नीचे ही नीचे रहता है, ऊपर की तरफ उड़ के नहीं आता है। सिम्टम्स क्या हैं? सिम्टम्स ऑफ चिकनगुनिया चार से आठ दिन बाद, मतलब मच्छर के काटने के चार से आठ दिन बाद इसके सिम्टम्स आते हैं। अब्रप्ट ऑनसेट ऑफ फीवर, तो अब्रप्ट मतलब एकदम से बुखार आता है, अनएक्सपेक्टेड एकदम से फीवर आ जाएगा। Severe joint pain that may persist for several month, इतना तकलीफ़, इतनी तकलीफ़ होगी जॉइंट्स में कि वो कई महीनों तक रहेगी। Muscles pain, headache, nausea, fatigue and rashes, हाथ पै-, पैरों में दर्द होना, पूरी बॉडी में दर्द होना, सर में दर्द होना, थकान होना, नौसिया, फटीग, थकान होना एंड रैशेस पड़ जाना। प्रिवेंशंस क्या है? नो स्पेसिफिक एंटीवायरल ड्रग, यहाँ पे भी कोई स्पेसिफिक एंटीवायरल ड्रग नहीं है। दर्द के लिए दवा दी जाएगी, फीवर को कम करने के लिए दवा दी जाएगी, अपने आप को मच्छर के कट काटने से बचाइए, elimination of the breeding places, वही सारी चीज़ें जो डेंगू फीवर में हमने डिस्कस करी थी। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट डिजीज़ पे जो कि है AIDS, and that is also, उसका फुल फॉर्म है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम। ये एच आई वी एक वायरस होता है, ह्यूमन इम्यूनो डिफिशिएंसी वायरस, जिसके वजह से ये बीमारी होती है। स्प्रेड क्या है? अगर किसी पर्सन को है और उस पर्सन से आप सेक्सुअल रिलेशन में आते हो, सेक्सुअल कांटेक्ट में आते हो, तो आपको वो डिजीज़ हो जाएगी।
H I V contaminated blood transfusion, मतलब अगर किसी पर्सन के एच आई वी है, एड्स है और उसका खून आपके कांटेक्ट में आ गया तो आपको एड्स हो जाएगी। Use of H I V contaminated syringe और नीडल्स, या फिर अगर ऐसी सुई आपको लगा दी गई जो किसी एच आई वी पर्सन के लगाई गई थी। इसीलिए आप हमेशा देखते हो कि कोई भी नीडल अगर एक पर्सन के यूज़ करी गई है वो दोबारा किसी पर्सन के यूज़ नहीं करी जाती है। हमेशा एक फ्रेश सीरिंज यूज़ करा जाता है ताकि बीमारियां ना फैलें। For H I V positive mother to child, मतलब अगर एक माँ पॉजिटिव है एच आई वी तो उसका जो बच्चा होगा ड्यूरिंग प्रेगनेंसी वो डिजीज़ उसमें चली जाएगी। ठीक है, फिर इसके सिम्टम्स क्या हैं? Affect immune system of the body, पूरे इम्यून सिस्टम पे ये अटैक करता है। Leads to loss of natural defence against infection, मतलब जब बॉडी का इम्यून सिस्टम पे अफेक्ट करेगा तो किसी भी तरह की कोई बीमारी आसानी से आएगी। मतलब जो बॉडी की एक रोग रोग प्रतिरोधक क्षमता जो होती है, जो इम्यूनिटी होती है, उसको ये ख़त्म कर देता है। एड्स पेशेंट में develop swollen lymph nodes and low blood platelets, इनकी जो लिम्फ नोड्स होती हैं वो सूजी रहेंगी, ब्लड प्लेटलेट्स इनके में कम रहता है, वेट लॉस्ट और किसी भी तरह के इन्फेक्शन के लिए बहुत ज़्यादा प्रोन होते हैं। No specific treatment as yet discover, इसका कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट अभी तक के डिस्कवर नहीं हुआ है। इससे कैसे बचा जा सकता है कि अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स मत किया जाए। Avoid use of common razors at barbers shop, और जैसे बार्बर की शॉप पे भी बार्बर वाले एक ही रेज़र से सबका हेड शेव करते रहते हैं या दाढ़ी जो होती है उसको शेव करते रहते हैं, तो उस चीज़ को अवॉइड किया जाए। Use of new sterilize needles, जो निडल्स हैं वो हर पर्सन की अपनी यूनिक होना चाहिए, एक बार यूज़ करी हुई निडल्स ना यूज़ करी जाए। स्क्रीनिंग ऑफ ब्लड, और ब्लड को चेक कर लिया जाए किसी भी पर्सन में इन्फ्यूज़ करने से पहले। ठीक है, नेक्स्ट आता है हमारा मलेरिया। मलेरिया होता है आपका प्रोटोजोअन के वजह से, जो कि प्लास्मोडियम है, जो कि ट्रांसमिट होता है एनाफिलिस मॉस्किटो के वजह से। बहुत ठंड लगना, एकदम झुरझुरी चढ़ना, बहुत तेज़ फीवर होना और सर में दर्द होना। Fever subsides with profuse sweating, मतलब इसमें पसीने भी आने लगते हैं। Keep mosquito away by using the mosquito net and mosquito repellent. आपको क्या करना है, अपने आप को मच्छरों से बचाना है। ठीक है, तो आप किसी भी तरह से अपने आसपास से मॉस्किटो से दूर रहिए। Taking anti malarial drug like chloroquine, और मलेरिया का स्पेसिफिक ड्रग है जो कि एंटी मलेरियल ड्रग कहलाता है, जिसको क्लोरोक्वाइन भी कहते हैं।
आगे देखते हैं, ये हमारा लास्ट टॉपिक है, इसका चेक पॉइंट वन डिस्कस करते हैं, फिर पार्ट थ्री में हम आगे की चीज़ें डिस्कस करेंगे। डिजीज़ेस कॉजिंग माइक्रोब्स को पैथोजेंस कहते हैं, आप जानते हो। The disease is spreading from person to person, इसको कहते हैं इन्फेक्शियस डिजीजेस या फिर कम्युनिकेबल। अ डिजीज़ जिसको ब्रैकबोन फीवर कहते हैं तो ये डेंगू है। The causative agents of AIDS, तो एड का कॉजेटिव एजेंट क्या है? H I V virus. The drug to cure malaria, तो अभी हमने यहाँ पे बात करी क्लोरोक्वीन क्या है, ड्रग है जिससे मलेरिया को ठीक किया जाता है, एंटी मलेरियल ड्रग है। उम्मीद है बच्चों आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर कहीं पे भी आपको कोई भी कंफ्यूजन लगता है या मुझसे कहीं पे कोई चीज़ मिस हो गई है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। पार्ट थ्री के लिए वेट करिएगा, नेक्स्ट पार्ट भी अपलोड हो जाएगा। इसके साथ साथ आपका जो सोल्यूशन है टेस्ट योरसेल्फ का वो भी आपको मिलेगा। क्लास एट की बायो के चैप्टर वन से लेके अभी तक के सारे चैप्टर क्लास एट की बायो की प्लेलिस्ट में है। आपको जो चैप्टर चाहिए है, जिस एक्सरसाइज का सोल्यूशन चाहिए है, आप प्लेलिस्ट में ढूंढ सकते हैं। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे स्पेसिफिक वीडियो मांग सकते हैं। अ, सिर्फ दो चैप्टर हमारे बाकी हैं, चैप्टर एट एंड चैप्टर नाइन। सून हम ये भी कंप्लीट कर लेंगे, फिर हमारे श्रीजन ICSE की सारे चैप्टर्स कंप्लीट हो जाएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिए और अगर आपके लिए ये हेल्पफुल है तो कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए, हमको सपोर्ट करिए। Thanks a lot everyone, have a great day.